किराडी में जब सच जूते पहन रहा होता है तब तक एक जूत आजी दुनिया की शेयर कर चुका होता है वही अर्विन केजरीवाल का हाल है कि जूट बोलने में उनकी महारत हासिल है भरष्टाचार चोरी में उलच के रह गए हैं केजरीवाल वरना दिल्ली में सरकार चलाना कोई इतना मुश्किल नहीं था लेकिन क्योंकि आपने चोरी किया अब रष्टाचार किया और कुछ जमीन आपके पास बची नहीं है तो आप कुछ भी अनाफशना बोलते हैं इसलिए हम कहा रहे हैं कि जाच अपना काम कर रही है सच अपनी सब के सामने आप और सबको देखेगा भी अब देखिया किराडी की जनता उनका विरोध कर रही है क्योंकि अर्विंद केजरीवाल या उनके मंतरी जो हैं वो सिर्फ पत्थर लगाने जाते हैं मैं आपके सामने पूछता अर्विंद केजरीवाल से अभी कुछ समय पहले केलाज गहलोत वहां गहते बस सड्डे का उद घाटन करने उसी किराड़ेवी दानतवाब में जहाज अर्विंद केजरीवाल है एक इट लगी हो तो दिखाते हैं मनीश सोधिया जो पिछले एक साल ते जेल में बंद हैं वहां एक हस्पताल का शिला नियास करके आया है एक पत्थर लगाओ तो दिखाते हैं वही हाल अर्विंद केजरीवाल का है कि स्रीव नाम पट्टी का लगा कर आ जाएंगे करेंग देखिए वो कानून अधिकारी बता पाएंगे कि उस संबन में क्या था हमने तो देखा नहीं हमें तो इतना पता है कि दिल्ली पुलिस के अधिकारी ने जाकर नोटीस दिया इनको तीन दिन में जवाब देना है यह अपने जवाब में बता दें कि उस नोटीस में क्या था झाल झाल